दोस्तो आज के स्वीडियो माँ आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने मुबाइल फॉन के नौटिफिकेशन बार माँ अपनी फोटो लगा सकते हैं यहां दोस्तो आपने देखा होगा जब भी आप अपने नौटिफिकेशन बार को ओपन करते हैं आपको सिंपल सा एक नौटिफिकेशन बार देखने को मिलता है या तो वाइट कलर में या ब्लैक कलर में कंपनी से जब आप मुबाइल फॉन करीते हैं दोस्तों वहाँ पर जो कस्टमाइजेशन होता है दो ही कलर को होता है अगर आप चेंजे भी करना चाहें तो वहाँ पर सिर्फ आपको दो कलर मिलते हैं चेंजे करने के लिए वाइट एंड ब्लै लेकिन दोस्तों इस वीडियो में आपको एक ऐसा तरीका बताऊंगा मैं जो कि जिससे की आप जो है अपनी फोटो वहाँ पर लगा सकते हैं अब काफी सारे आपने वीडियो देखाऊंगे जिसमें बताया जाता है कि आपको अपनी फोटो लगा सकते हैं लेकिन उसमा आपने देखा होगा आपको वहाँ पर एक पेड अप्लिकेशन बताई जाती है जिसकी मदद से कोई भी अपनी अप्लिकेशन बार की फोटो को च करते हैं यहां पर आपको बताना चाहता हूं कि देख सकते हैं सबसे बहले आप नॉटिपिकेशन बार पर हमें सिंपल सा जो है यहां पर बैक्ग्राउंड देखने को मिलता है वाइट या ब्लैक कलर में अब यहां पर मैं अपनी फोटो लगा कि आपको दिखाऊंगा आप अपनी फोटो लगा सकते हैं लेकिन उसके लिए आपको एक अप्लिकेशन डाउनलोड कर तो सबसे पहले हम क्या करेंगे अप्लिकेशन को यहां से ओपन कर लेते हैं और जो भी इसमें भी परमीशन मांगेगा वो सारे ही परमीशन अलाओ करने हैं तो सबसे बहले हमें पलसा यहाँ पर add को cut कर दिंगे क्योंकि free application है dual sim देखने को मिलेगा यहाँ से आप allow कर दिंगे उसके बाद accessibility मिलेगा इसे भी आप क्या करेंगे यहाँ से allow कर दिंगे accessibility के अंदर आपको install service पर आना है यहाँ पर आपको मिलेगा one set इसे यहाँ से on कर दिंगे आप उसके बाद यहाँ से यहाँ से यहाँ पर आपको shortcut मिलेगा इसे भी यहाँ से on कर दिंगे उसके बाद आपने यहाँ से back आजाने है notification आपको देखने को मिलता है इस पर आप click करेंगे और यहाँ से इसे भी आप प्रमेशन इसकी allow कर दिंगे one set application को डोट के अब इसमें जो तीनुही setting थी हो complete हो चुकी है application पुरी तरिके से ready हो चुकी है यहाँ पर अब क्या करने है आपको यहाँ पर आपको colors का option मिलता है आप इस पर click करेंगे तो हम यहाँ पर देख सकते हैं हमें देखने को मिल जाता है सबसे पहले यहाँ पर customer background image यहाँ पर अपनी image लगा सकते हैं उसके बाद background टाइप भी आपको मिल जाएगा तो background color यहाँ पे सबसे पहले हम आपको लगा के दिखाना चाहता हूँ यहाँ पर कोई भी background color मैं यहाँ से select कर लेता हूँ जैसे blue मैंने select कर लिया आप यहां से apply कर दूँगा तो जैसे इसे यहां से apply करूँगा यहाँ पे देख सकते हैं यहां पर यह वाला color लग चुक है काफी ज्यादा attractive दिख रहा है उससे ज्यादा तो इसी तरह से आप कोई भी color यहां से लगा सकते हैं चाहे तो background यहां से image भी लगा सकते हैं आपको कोई भी पैसे यहां से pay नहीं करने कैसे आप अपने notification बार में खुद की photos लगा सकते हैं like proof मैंने दिखा भी दिया लगा गया तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को like कर दे रहां comment करके बतना वीडियो कैसे लगी अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई problem होई हो फोटो नहीं लग पा रही हो application downloading में कोई problem हो तो तीशे जाकर follow करें और मुझे message करें मापका reply जरूर दूंगा thank you so much